दोस्तों, ब्रिटिश गवर्नमेंट पहली बार इंडिया में कोई एक्ट 1773 में लेके आती है, जिसको हम चार्टर एक्ट ऑफ 1773 भी बोलते हैं। इस एक्ट में ब्रिटिश गवर्नमेंट सेंट्रलाइजेशन की शुरुआत कर देती है, यानी यहाँ से सारी पावर एक जगह कंसंट्रेट करने की शुरुआत होती है। इसमें पहला स्टेप होता है गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना देना। उसके बाद दूसरा स्टेप होता है बॉम्बे और मद्रास की प्रेसिडेंसी को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के अंडर कर देना। कलकत्ता में 1774 में एक सुप्रीम कोर्ट इसी एक्ट के अंदर एस्टेब्लिश किया जाता है। कंपनी के किसी भी सर्वेंट को प्राइवेट ट्रेड करने की परमिशन नहीं दी जाती है। और लास्ट एक चीज और करी जाती है कि कंपनी का जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर था उसको अब अपने सारे अफेयर्स को रिपोर्ट करना पड़ेगा ब्रिटिश गवर्नमेंट को। दोस्तों, ये पहली बार ऐसा हो रहा था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट कोई एक्ट लेकर आ रखी, आ रही थी इंडिया की गवर्नेंस को देखने के लिए, इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन को देखने के लिए, और इसी को हम चार्टर एक्ट ऑफ 1773 बोलते हैं। दोस्तों, इससे पहले एक चीज और हुई थी, 1775 में एक बड़ा स्टेप लिया गया था। अ, सेवनटीन सेवेंटी, अ, 1765 में क्या होता है आप लोग मुझे बताएंगे, जिसके बाद 1773 का एक्ट लाया जाता है।